हाय फ्रेंड्स और आज हम बात करेंगे पोर्टो और Belenenses के बीच में जो मैच है। देखिए पोर्चुगल लीग का ये मैच है, डेविड वर्सेस गोलायत जैसा मैच है because Porto league leaders हैं और Belenenses लास्ट टीम है इस समय। पोर्टो ने सत्रह मैचेस में सैंतालीस पॉइंट एक्यूमुलेट किए हैं, तैंतीस प्लस थर्टी थ्री का गोल डिफरेंस है। वो स्पोर्टिंग लिस्बन से तीन पॉइंट्स आगे और बेनफिका से छः पॉइंट्स आगे। वहीं पर Belenenses ने सत्रह मैचेस में सिर्फ ग्यारह पॉइंट्स लिए हैं, तो वो काफ़ी ख़राब स्थिति में है। और इस गेम में हमें लगता है कि बहुत ही आश्चर्यजनक होगा अगर Belenenses यहाँ पर कुछ भी कोई भी पॉइंट हासिल कर पाता है तो, इवन दो उनके घर पे मैच है, तो हमें लगता है कि यहाँ पर पोर्टो के लिए काफ़ी कंफर्टेबल विक्ट्री होनी चाहिए और हम उसी के हिसाब से अपनी टीम बनाएंगे। कुछ कोविड की वजह से या कोई प्लेयर्स अगर अफ्रीकन कप ऑफ नेशंस की वजह से अवेलेबल ना हो तो वो भी हम आपको जानकारी देंगे, क्योंकि इस समय काफ़ी चेंजेस हो रहे हैं मैचेस के बीच में, तो ये हम आपको ज़रूर बताएंगे। चलिए, अगर आप प्रीमियर लीग की फॉर्म बात करें तो Belenenses ने लास्ट के छः में से पाँच गेम हारे हैं, एक गेम जीता है, तो बहुत ख़राब खेल रहा है। वहीं पर पोर्टो ने सारे के सारे छः के छः मैचेस जीते हैं, तो इस वजह से हम आपको कह रहे हैं कि पोर्टो इसमें काफ़ी सुपर स्ट्रॉन्ग टीम है। देखिए, अगर मैं होम टीम की बात करूं तो Belenenses के बाद टेक्सियरा और राफेल कैमेचो दोनों ही अवेलेबल नहीं होंगे इंजरी के कारण, तो इस वजह से आप इन प्लेयर्स को कंसिडर ना करें। और वैसे ही इनकी टीम में काफ़ी प्रॉब्लम है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली कैमाचो भी नहीं खेलेंगे तो एक और और टेक्सियरा भी नहीं होंगे, तो काफ़ी बड़ा एक ब्लो उनके लिए है। वहीं पर कैरेका जो हैं, जो फुल बैक हैं, वो लोन पे हैं पोर्टो से ही, तो वो एलिजिबल नहीं होंगे, क्योंकि ये रूल कहता है कि आप कोई भी डिफेंडर नहीं खेल सकते अगर आप अपने ही क्लब के लिए दूसरी जगह पर अगर आप गए हुए हैं तो। तो ये एक सबसे बड़ा कारण है कि कैरेका जो है वो नहीं खेलेंगे इस मैच में भी। तो चलिए हम बाकी प्लेयर्स की अगर हम बात करें तो देखिए पोर्टो के लिए भी कोई इतना इजी नहीं है सिलेक्शन करना, क्योंकि Joao Mario, Wilson Manafá, Marko Grujic, even Marcelo और पेपे इंजरी की वजह से बाहर हैं। जो लेफ्ट बैक है सेंसुई, वो नाइजीरिया के लिए खेलते हैं, तो सेंसुई अवेलेबल नहीं है, वो गए हुए हैं अफ्रीकन कप ऑफ नेशंस के लिए खेलने, और वेंडल उनकी जगह पे हमें लगता है कि यहाँ पर खेलेंगे। बात अगर बाकी प्लेयर्स की करें तो देखिए बहुत अच्छी बात क्या है कि कुछ कुछ प्लेयर्स बड़े धमाकेदार फॉर्म में हैं इस बार पोर्टो के लिए, तभी वो लीग लीडर्स हैं। ये एक बड़ी लॉजिकल बात है, क्योंकि मैं अगर बात करूं कुछ प्लेयर्स की और आपको मैं बता दूं तो पोर्टो के लिए कुछ प्लेयर्स ने बहुत अच्छा खेला है, चाहे वो डियाज़ हैं या टेरमी हैं या इवन इवेनालिनसन है, ये तीनों ही प्लेयर्स बड़े इंपॉर्टेंट हैं। तो स्टैट्स भी अगर इनको मैं बात करूँ तो काफ़ी बैक करते हैं, क्योंकि लुइस फर्नांडो डीएस जो कोलंबिया के लिए भी खेलते हैं, तेरह गोल चार असिस्ट कर चुके हैं सोलह मैचेस में। इनका जो नाम है वो बड़े बड़े क्लब से अभी लिवरपूल के साथ भी इनका नाम आ रहा है कि शायद ये ट्रांसफ़र हो सकते हैं तो वो देखना होगा कि कैसे ये चीज़ें चलती हैं। वहीं पर डीएस के साथ साथ हमने ओटावियो को भी लिया है। ओटावियो ने 16 मैचेस में दो गोल किए हैं, लेकिन उन्होंने सात असिस्ट किए हैं। बड़े इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं ये टीम के लिए, इस वजह से हमने इनको लिया है। यहाँ पर हमने बेलेनेंसिस के लिए आ, कुछ प्लेयर्स हमने सोचा कि बेस्ट चार कौन से हो सकते हैं तो वो हमने सबसे पहले साउसा को लिया है, क्योंकि यहाँ पर देखिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम बेलेनेंसिस इस समय डीप लास्ट की टीम क्यों है, क्योंकि अटैकिंग रिटर्न्स बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि इनके हाईएस्ट स्कोरर ही जो एंडोर हैं, जो सेनेगली फॉरवर्ड हैं या सफ़ीरा हैं, जो ब्राज़ीलियन फॉरवर्ड इन्होंने दो दो गोल ही किए हैं। जो प्लेयर्स हमने सिलेक्ट किए हैं इस समय वो हमने इस वजह से सिलेक्ट किए जैसे सोसा को हमने किया है। इनके इंटरसेप्शन और टैकल्स डिसेंट हैं, ये काफ़ी थोड़े से अटैकिंग डिफेंडर सॉरी मिडफील्डर भी हैं, तो इन्होंने तेरह इंटरसेप्शन सत्रह टैकल किए हैं, टैकल सबसे ज़्यादा अपनी टीम के लिए इन्होंने ही किए हैं, तो इस वजह से हमने इनको टीम में जगह दी है। वहीं पर हमने सिथोल को भी लिया है। देखिए सबसे बड़ी बात मैं आपको बता रहा हूँ कि एक बजट का भी बहुत बड़ा कारण है, क्योंकि अगर सारे ही टॉप क्लास प्लेयर पोर्टो के स्टार्ट करेंगे तो आप उनको इग्नोर नहीं कर सकते, क्योंकि इस समय जो टीम है ये काफ़ी ख़राब टीम खेल रही है बेलेनेंसिस, तो आपको बेस्ट प्लेयर लेने पड़ेंगे पोर्टो के। लेकिन सिथोल ने वैसे भी भले ही ज़्यादा मैचेस नहीं खेले हैं, ये साउथ अफ्रीकन इंटरनेशनल है, इन्होंने आठ इंटरसेप्शंस किए हैं, चार मैचेस खेले हैं, तो उस हिसाब से ये भी डिसेंट प्लेयर है, तो इसलिए हमने इनको भी लिया है। फॉरवर्ड की बात करूं तो देखिए मैंने आपको पहले ही बताया कि डीएस बहुत अच्छा खेल रहे हैं और साथ ही साथ इनके टेरेमी भी अच्छी फॉर्म में है एज अ प्लेयर, क्योंकि टेरेमी ने नौ गोल छः असिस्ट किए हैं, तो वो एक काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं। और वहीं पर इमैनुअलसन ने भी नौ स्टार्ट्स में तीन गोल दो असिस्ट किए हैं। तो देखिए ये हमने प्लेयर लिया है और बेलेनेंसिस के लिए हमने यहाँ पर कैमरा को लिया है। हमें लगता है कि अगर आगे कैमरा स्टार्ट करेंगे तो कोई भी अटैकिंग बनेगा, चाहे वो कुछ भी क्रॉसेस हों, क्योंकि इन्होंने ग्यारह क्रॉसेस किए हैं, ये विंग पे खेलते हैं कैमरा, इन्होंने एक गोल भी किया है, तो हमें लगता है कि ये एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है कि थोड़े बहुत आपको शॉर्ट क्रिएटिंग एक्शंस के पॉइंट दे सकें। तो देखिए ये अभी हमने टीम सेलेक्ट की है और हमें लगता है कि यहाँ कंफर्टेबल अवे विक्ट्री होनी चाहिए टू ज़ीरो या थ्री ज़ीरो, लेकिन फुटबॉल में कुछ कहा नहीं जा सकता। और लाइनअप्स अनाउंस होने के बाद जैसे ही कोई चेंजेस होंगे हम आपको करने को बता देंगे। तीन डिफेंडर्स हमने लिए हैं पोर्टो के, मेम्बा, वेंडेल और कार्डोसो, क्योंकि ये तीनों ही स्टार्ट कर सकते हैं। और बाकी चेंजेस में कोई भी प्लेयर अगर स्टार्ट नहीं करेगा वो हम आपको बता देंगे। लेकिन आपका इसमें जो सिलेक्शन का जो क्राइटेरिया रहेगा वो यही रहेगा कि आप पोर्टो के मेजरली प्लेयर सेलेक्ट कीजिए, आगे टेरेमी, इमैनुअल्सन और डियाज में से ही कैप्टन वाइस कैप्टन रखिएगा और ओटावियो इन चारों में से, और पीछे तीन डिफेंस में रखिएगा क्योंकि क्लीन शीट के आपको ट्वेंटी पॉइंट्स ईच मिल सकते हैं। So thank you so much and all the best, लेकिन रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ ड्रीम इलेवन फुटबॉल खेलिए। धन्यवाद।